आप जब YouTube स्टूडियो में लॉगिन करते हैं तो वहां पे आपको एक ऑडियो लाइब्रेरी मिलती है। ठीक ऐसी लाइब्रेरी आपको YouTube Shorts के अंदर मिलेगी जहां से आप अपने वीडियो के अंदर बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड कर सकते हैं। अब चाहे वो म्यूजिक बॉलीवुड है, टॉलीवुड है या फिर कोई पंजाबी सॉन्ग है, ये फैसिलिटीज तो आपको मिलती थी, पर अब इसके साथ साथ फ्रेंड्स आपको 100% रेवेन्यू मिलने वाला है अगर आप लाइसेंस को परचेज करते हैं, उन गानों को परचेज करते हैं जिनको आप अपने वीडियो में यूज करना चाहते हैं। नहीं तो शेयरिंग की भी ऑप्शन होगी। बॉलीवुड या पंजाबी सॉन्ग्स को जब आप अपने वीडियो में यूज करते थे तो आपको कॉपीराइट की प्रॉब्लम आती थी, जिससे आपके वीडियो का सारा रेवेन्यू उस कंपनी को जाता था जिसका आप म्यूजिक ऐड कर रहे हैं। पर अब से रूल थोड़ा चेंज हो गया है। YouTube स्टूडियो में आपको क्रिएटर म्यूजिक का एक नया टैब मिलेगा, जहां से आप कोई भी फिल्मी सॉन्ग, पंजाबी सॉन्ग्स या किसी और लैंग्वेज के सॉन्ग्स को अपने वीडियो में ऐड कर सकते हैं। पर उसके पीछे एक कंडीशन है, वो कंडीशन मैं थोड़ी देर में बताऊंगा, पर आपके लिए ये जानना जरूरी है एक्चुअल में ये किस तरीके से काम करेगा। जब आपके YouTube स्टूडियो में क्रिएटर म्यूजिक का टैब ऐड हो जाएगा तो फ्रेंड्स उसमें आपको सॉन्ग्स, सॉन्ग्स का मूड कैसा है, आर्टिस्ट कौन से है, कितनी ड्यूरेशन है और प्रीव्यू, जिस पे क्लिक करके आप म्यूजिक को सुन सकते हैं और उसके आगे प्राइसिंग की ऑप्शन मिलेगी। ये सारी डिटेल्स आपको उस टैब में मिलेगी। मेरे कुछ भाई कोरियोग्राफी करते हैं, डांस के वीडियोस बनाते हैं या कुछ ऐसे वीडियोस बनाते हैं जिसमें वो म्यूजिक यूज करते हैं। तो अब उनके लिए ये बहुत बड़ी गुड न्यूज आने वाली है कि म्यूजिक को ऐड करके भी आपको 100% रेवेन्यू मिलेगा। जब आप म्यूजिक परचेज करेंगे तो ऐसा जरूरी नहीं है जो उसका प्राइस है सबके लिए सेम रहे। हो सकता है आपके टैब के अंदर वो टेन डॉलर दिखा रहा है, मेरे टैब में फिफ्टीन डॉलर दिखा रहा है और किसी के टैब में वो फाइव डॉलर दिखा रहा है। ये डिपेंड करता है कि आपके चैनल की ग्रोथ कैसी है, सब्सक्राइबर्स कितने हैं, व्यूज कितने हैं। म्यूजिक ऑनर जो होगा वो ये सब डिसाइड करेगा। और कुछ ऐसे सॉन्ग्स होंगे जिनका प्राइस सिर्फ एक ही रहेगा, जिसके दस सब्सक्राइबर है उसके लिए भी, जिसके दस लाख है उसके लिए भी। और कुछ ऐसे भी सॉन्ग्स होंगे फ्रेंड्स जिनके आने वाले टाइम में डिमांड्स कम होगी तो हो सकता है दस डॉलर से कम होके उसका प्राइस पांच डॉलर हो जाए। आने वाले टाइम में फ्लक्चुएशन भी प्राइस की हो सकती है। ऐसा जरूरी नहीं है कि जो आज का म्यूजिक टेन डॉलर में आपने परचेज करा या करना चाहते हो और रुक गए, आगे भी आपको वो टेन डॉलर का मिलेगा। हो सकता है उसकी डिमांड बढ़ जाए तो वो टेन से फिफ्टीन हो जाए या फिर डिमांड कम होने पे टेन से वो फाइव डॉलर का हो जाए। अगर आप क्रिएटर म्यूजिक में जाके किसी भी सॉन्ग को परचेज करते हो और आपके पास दो या तीन यूट्यूब के चैनल है और आप ये सोच रहे हैं कि मैंने इस चैनल से तो परचेज कर लिया, उसको अपने सेकंड या थर्ड चैनल में भी यूज कर सकता हूँ, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। अगर आप उस सॉन्ग को सेकंड या थर्ड चैनल में यूज करेंगे तो सेम वही इश्यू होगा कॉपीराइट क्लेम का, आपको उसका रेवेन्यू नहीं मिलने वाला। आप उस सॉन्ग को अपने पार्टनर, अपने साथ या अपने दूसरे चैनल पे शेयर नहीं कर सकते। जिस चैनल से आपने उसे परचेज करा है उसी चैनल पे आप उसे यूज कर सकते हैं। अगर आप लाइसेंस परचेज नहीं करना चाहते तो कुछ सॉन्ग पे फ्री की ऑप्शन होगी, आप उसे फ्री में यूज तो कर सकते हैं, पर उसका जो फिफ्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट या थर्टी परसेंट जो भी शेयर होगा आपको उस म्यूजिक कंपनी को देना पड़ेगा और वो म्यूजिक कंपनी डिसाइड करेगी सॉन्ग के बेसिस पे कि आपको कितना परसेंटेज दिया जाए। कहने का मतलब जिस म्यूजिक को आप पहले यूज करते थे और आपको एक रुपया नहीं मिलता था, अब उस म्यूजिक का भी आपको पैसा मिलेगा। ये बात तो रही म्यूजिक की, पर अब मैं ये बात तो थी सिर्फ म्यूजिक की जिसमें लाइसेंस और फ्री में आप उसे कैसे यूज कर सकते हैं। अगर आप YouTube Shorts क्रिएट करते हैं तो फ्रेंड्स अब अब आपके चैनल में शॉर्ट्स, लाइव और लॉन्ग वीडियो तीनों के टैब अलग हो जाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे ये एक्टिवेट भी हो चुका है। मैं जब वीडियोस पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे मेरे सारे लॉन्ग वीडियोस आएंगे और उसी के साथ ऑप्शन मिल रही है शॉर्ट्स की। जैसे ही शॉर्ट्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मेरे शॉर्ट्स के वीडियोस आएंगे। लाइव स्ट्रीमिंग मैंने करी नहीं है तो लाइव की ऑप्शन नहीं आ रही। पहले क्या होता था, वीडियो के अंदर ही आपको शॉर्ट वीडियो भी मिलेंगे, लॉन्ग वीडियो भी मिलेंगे। तो अब YouTube ने दोनों को अलग कर दिया है। अलग करने का मतलब ये नहीं है कि आपका रेवेन्यू भी सेपरेट हो गया कि आपको YouTube Shorts में सौ डॉलर कमाने हैं तब पैसे मिलेंगे या लॉन्ग वीडियो में कमाने हैं, ऐसा नहीं है। चैनल को मोनेटाइज करने के लिए जो रूल है वो सेम का सेम रहेगा। या तो एक हज़ार आप सब्सक्राइबर्स चार हज़ार घंटे वॉच टाइम कवर करें लॉन्ग वीडियो में, और शॉर्ट्स में आप टेन मिलियन व्यूज लेके आएंगे तीन महीने के अंदर तो भी आपकी मोनेटाइजेशन ऑन हो जाएगी। सिर्फ वीडियो का टैब अलग करा गया, बाकी जितने भी रूल्स है सारे सेम है।